Hello friends, Radhe Radhe आप सभी को। मैं नम्रता स्वागत करती हूँ आप सभी का अपने चैनल पे। तो आज हम UGC net के इकाई 8 में लगा है नाटक अंजो दीदी, इसका अध्ययन करेंगे। और इकाई 8 में 14 नाटक लगे हुए हैं, जिनमें से कुछ हमने देखा है और एक देख रहे हैं और इसके आगे भी हम कुछ देखेंगे। तो 14 नाटक है, धीरे धीरे करके हम सब देखेंगे और सबकी प्लेलिस्ट आपको यूट्यूब पे मिल जाएगी हमारे। तो प्लेलिस्ट से जाके आप सारे नाटक देख सकते हैं। कहानियाँ हम लोगों ने पूरा कर लिया है, अब हम नाटकों को धीरे धीरे पूरा करेंगे। तो अंजो दीदी नाटक हायर में भी लगा हुआ है, तो हायर के लिए भी ये उपयोगी हो सकता है और नेट में तो है ही। ये उपेंद्रनाथ अश्क का नाटक है। उन्होंने बहुत नाटक लिखे हैं, उनके कई नाटक प्रसिद्ध प्रसिद्ध हैं, लेकिन उनका ये प्रौढ़ नाटक है और सर्वाधिक प्रसिद्ध हुआ ये नाटक अंजो दीदी। तो अश्क का ये प्रौढ़ नाटक है अंजो दीदी और काफ़ी प्रसिद्धि मिली इस नाटक को। आगे देखते हैं उन्होंने इसको किसे समर्पित किया है। तो लिखा है कि नन्ही मधुलिका के लिए, जो अपने स्वर्गवास के 2 दिन पहले ज्वर की दशा में नाटक का सारा मसौदा पढ़कर लेखक को अपार हर्ष, दुख और आश्चर्य में छोड़ गई। फिर आगे मधुलिका के बारे में लिखे हैं कि मधुलिका कौन थी। लिखे हैं कि ये मेरे मित्र श्री गोपाल दास, जो assistant station director All India Radio Allahabad में थे, उनकी तीसरी लड़की थी। मधुलिका अश्क जी के एक मित्र थे गोपाल दास, उन्हीं की लड़की थी। 9.5 वर्ष की प्यारी सी बच्ची। इस छोटी सी उम्र में उसे साहित्य से, विशेषकर नाटकों से अपूर्व अनुराग था। मेरा कोई ही नाटक होगा जो उसने रेडियो पर न सुना हो और जिसके बारे में राय न दी हो। पिछले एक वर्ष से वह नेफ्राइटिस जैसे मूजी रोग की शिकार थी, पर मैंने उसे कभी रोते या कराहते नहीं देखा। अंजो दीदी नाटक अप्रैल 1955 में ब्रॉडकास्ट होने जा रहा था। मैंने पांडुलिपि भेजी तो गोपाल दास पढ़ने के लिए घर ले गए। कुछ दिन बाद बच्ची की नाजुक हालत की सूचना पाकर मैं उसे देखने गया। तब गोपाल दास ने बताया कि रोग ने सहसा बुरा मोड़ लिया। फिर बातों बातों में बोले कि इसे पढ़ने का इतना शौक है कि इस दशा में भी तुम्हारे नाटक के शायद 30-40 पेज पढ़ ली है ये।
हमारी बात बच्ची ने सुन ली और नीम बेहोशी में उसने कहा कि मैंने सारा नाटक पढ़ लिया है। उसके पिता कह रहे थे अश्क जी से कि इस बेहोशी की हालत में भी वो तुम्हारा तीस चालीस पेज नाटक पढ़ ली है, तो वो कह रहे नहीं मैं सारा पढ़ ली हूँ। फिर तीसरे दिन 16 मार्च 1955 को वह इस संसार से चली गई। तो उसी के लिए उन्होंने समर्पित किया है नन्ही मधुलिका को, जो कि उनके नाटक को वो पढ़ी थी, छोटी सी बच्ची थी और उसका देहांत हो गया बहुत ही कम उम्र में। अब हम देखेंगे इस नाटक के पात्र को। जिस क्रम में वे नाटक में आते हैं उसी क्रम में हम पात्रों को देखेंगे। तो इस नाटक में दो अंक हैं, ठीक, दो अंक हैं, दोनों अंक में तीन तीन दृश्य हैं। तो पहला अंक है, पहला अंक में अंजलि है जो नायिका है इस नाटक की, मुख्य पात्र कह सकते हैं, जिसको अंजू नाम से जाना जाता है। इंद्र नारायण है, अनिमा है, श्रीपत है, मुन्नी है, राधु है, नीरज है, उम्र ग्यारह वर्ष का। तो पहले अंक में इतने पात्रों को आपको पढ़ने को मिलेगा। अंजलि, इंद्र नारायण, अनिमा, श्रीपत, मुन्नी, राधु, नीरज। ठीक। दूसरे अंक में आपको ओमी मिलेगा, नीरज मिल, नज़ीर मिलेगा, अन्नू मिलेगा, श्रीपत मिलेगा, राधु मिलेगा, इंद्र नारायण मिलेगा। नीलम की उम्र ग्यारह वर्ष है और नीरज की उम्र यहाँ पे दूसरे अंक में बत्तीस वर्ष की हो गई है, इकतीस वर्ष हो गई है। ठीक। अब देखिए तो यहाँ पे अंजलि, अंजलि जो है इस नाटक की सबसे मुख्य पात्र है, जिसको अंजो दीदी कहा गया है। इंद्र नारायण कौन है? इंद्र नारायण इसका पति है जो वकील है। अनिमा, अनिमा इसकी सहेली है, अंजलि की सहेली अनिमा है। और श्रीपत क्या है? श्रीपत भाई है अंजलि का, जिसे ये नकम्मा साबित करती है। श्रीपत अंजलि का भाई है। आ, मुन्नी नौकरानी है और राधु भी नौकर है काम करने वाला। और नीरज इनका बेटा है, अंजलि का बेटा है नीरज। ठीक। दूसरा अंक में देखते हैं। दूसरा अंक में ओमी है। ओमी नीरज की पत्नी है और अंजलि की बहू कह सकते हैं, जो बिल्कुल अंजलि की ही टू कॉपी है। दूसरी अंजो इसको मान सकते हैं आप इस नाटक में। ठीक।
और श्रीपत तो वही नीरज का मामा है और उसका भाई है अंजलि का। और नज़ीर अन्नो बाकी ये पात्र आते हैं, ये उतने फेमस नहीं हैं, बस इनको भी जान लेना है। नज़ीर हैं और अन्नो हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। स्थान, स्थान है दिल्ली में अंजलि दीदी के बगल की बैठक और खाने का कमरा। अंजलि दीदी के बंगले की बैठक और खाने का कमरा, यह स्थान है। समय है पहला अंक गर्मियों में एक दिन और दूसरा अंक 20 वर्ष बाद सर्दियों में एक दिन। तो पहला अंक का समय आपको दिया है गर्मियों में एक दिन का वर्णन है और दूसरा अंक है 20 वर्ष बाद सर्दियों में एक दिन। ये आपका समय हो गया। आगे है, इस नाटक का कॉपीराइट लेखक के उत्तराधिकारियों के पास सुरक्षित है। खेलने वालों से प्रार्थना है कि वे बिना पेशगी रॉयल्टी दिए और लिखित अनुमति पाए इसे खेलने का प्रयास न करें। इस संबंध में समस्त पत्र व्यवहार प्रकाशक के पते से किए जा सकते हैं। ये कुछ जानकारी दिए हैं वो। यहाँ से हमारा नाटक की शुरुआत होती है। पहला अंक का पहला दृश्य, नाटक का पहला अंक का पहला दृश्य। उन्नीस सौ छाछठ की गर्मियाँ, पर्दा श्री इंद्र नारायण वकील की भव्य कोठी के बड़े हाल में खुलता है। छाछठ नहीं, तैंतीस। उन्नीस सौ तैंतीस की गर्मियाँ और पर्दा श्री इंद्र नारायण वकील की भव्य कोठी के बड़े हाल में खुलता है, जिसे लकड़ी के एक खुलने और बंद होने वाले सुंदर पर्दे की सहायता से दो भागों में बांटकर खाने के कमरे और बैठक में बदल दिया गया है। लेकिन कोठी वकील साहब को चूंकि दहेज में मिली है, इसलिए उनकी कोठी न कहलाकर उनकी पत्नी श्रीमती इंद्र नारायण की कोठी कहलाती है, जो साधारणतः अंजलि दीदी या यो कहें तो अंजो दीदी के नाम से प्रसिद्ध है। यह खाने और बैठने का मिला जुला हाल लंबा चौड़ा और खुला है। कोठी को वर्षों पहले एक अंग्रेज इंजीनियर ने बनवाया था और तब शनि के दिन यह हाल नृत्य कक्ष का भी काम देता था।
पर जब शराब और जुए के कारण कर्ज से लदकर इंजीनियर साहब ने कोठी बेची और अंजो दीदी के नाना ने उसे खरीद लिया, तो यद्यपि उन्होंने इससे नृत्य कक्ष का काम कभी नहीं लिया, तो भी इनकी शेष सजावट अंग्रेजी ढंग की ही रहने दी। बाईं ओर के आधे भाग में खाने की मेज और छह कुर्सियां लगी हैं। सामने एक खूबसूरत साइड बोर्ड है जिसमें चाय की प्लेटें, प्याले, कांटे, छुरियां और चीनी के अन्य बर्तन पड़े हैं। एक कोने में तिपाई पर चिलमिली रखी है और ऊपर खूंटी पे तौलिया टंगा है। ये उस समय के स्थिति का वर्णन हो रहा है, जो घर का माहौल है उसका। तो आप लोग अपने मन में ये कल्पना करिए कि ऐसा ऐसा एक घर है, वहाँ पे ये ये चीज़ें रखी गई हैं, तो और मज़ा आएगा नाटक को पढ़ने में। छत पर बिजली का पंखा मंथर गति से चल रहा है। बाईं दीवार में एक दरवाज़ा है जो वकील साहब तथा नीरज के कमरों में खुलता है। उसकी चौखट के ऊपर दीवार में एक कीमती सुंदर घड़ी अनवरत टिक टिक कर रही है। खाने के कमरे और बैठक के मध्य सागौन की लकड़ी का जो कीमती पर्दा खड़ा है, उसके फ्रेम में रेशमी कपड़ा लगा है। आवश्यकता पड़ने पर यह पर्दा बंद करके अलग भी रखा जा सकता है। बैठक में आने का मार्ग इस पर्दे के दोनों ओर से है। घर के अंदर से आने वाले पर्दे के उधर से आते हैं और बाहर से आने वाले पर्दे के इधर से। बैठक में सामने तख्त और गांव तकिए लगे हैं। इधर को काउच और तिपाई रखी है। जमीन पर गलीचे बिछे हैं। एक दरवाज़ा दाईं दीवार में है जो बाहर बरामदे में खुलता है और एक दरवाज़ा सामने दीवार में पर्दे के निकट है जो रसोई घर को जाता है। पर्दा उठते समय बैठक खाली है। खाने के कमरे में पांच कुर्सियां मेज के नीचे हैं और छठी पर अनिमा। अनिमा पच्चीस वर्ष की मझले कद की गदराए शरीर की युवती है। वही अनिमा जो अंजो की सहेली है। तो ये कमरे में पांच कुर्सियां मेज के नीचे हैं। खाने के कमरे में पांच कुर्सियां मेज के नीचे हैं और छठी पर अनिमा बैठी है जो पच्चीस वर्ष की मझले कद की और गदराए शरीर की युवती है।
और संभवतः वह किसी के आने की प्रतीक्षा में लेस बुन रही है। अनिमा अंजो दीदी की अंतरंग सहेली है और गर्मियों की छुट्टियां बिताने दिल्ली आई हुई है। दोनों कमरे निष्कलंक रूप से साफ हैं। प्रकट है कि उनकी सफाई केवल नौकरों पर ही निर्भर नहीं, अंजो दीदी स्वयं उसमें दिलचस्पी लेती है। हर चीज़ करीने से लगी साफ और स्वच्छ है। दोनों कमरों में कहीं धब्बा, झाला या धूल नहीं है। सुबह का वक्त है, घड़ी में आठ बजने को हैं। पर्दा उठने पर घड़ी में आठ की टन टन सुनाई देती है। इसके साथ ही अंदर के दरवाजे से अंजलि प्रवेश करती है और तेजी से अनिमा के पास से निकलती हुई रसोई घर के दरवाजे पे जाकर आवाज़ देती है। अंजलि, अंजलि जो अंजो दीदी है, अंजलि कहती है रसोई घर के दरवाजे पे जाके मुन्नी, मुन्नी नौकरानी है जो खाना बनाती है, तो कहती है मुन्नी नाश्ता मेज पर रखो। तनिक कड़े स्वर में कहती है, तुम कर क्या रही हो? आठ बज गए हैं और नाश्ते का कहीं पता नहीं। मुन्नी कहती है, बस लिए आ रही हूँ मैम साहब। अंजलि फिर खट खट करती हुई अंदर के दरवाजे पर जाकर बच्चे को आवाज़ देती है। अब नाश्ता के लिए आवाज़ लगा के वो बच्चे के पास चली जाती है। अब जाके कहती है बच्चे से, नीरज बेटा कपड़े बदल लिए तुमने? नीरज, बस हो गया तैयार मम्मी। अंजलि, और अपने पापा से कहो नहा धोकर सीधे इधर आए, नाश्ता कर लें, फिर चाहे जो करते रहें। तौलिया उनका टावल स्टैंड पर पड़ा है और कपड़े पलंग पे रखे हैं, अभी तक नहाए नहीं, आठ बज गए हैं। तो अब इंद्रनाथ कहते हैं, अरे भाई आया आया। इंद्रनाथ जो उनके पति हैं वो कहते हैं कि अरे भाई आ रहा हूँ, क्यों घबराती हो? फिर अंजलि कहती है, अनिमा की ओर अब देख के कहती है, इनकी आदत भी, तुम बैठे बैठे उब तो नहीं उठी अन्नो। मैंने कहा नाश्ते का समय हो रहा है, इन सबको तैयार कर दूं। फिर हंसने लगती है और हंसती हुई मेज के नीचे से एक कुर्सी खींचती है और कहती है कि मैं शोर न मचाऊं तो नाश्ते को दस बज जाएंगे यहाँ। और ये कह के फिर बैठ जाती है।
अंजलि की जो उम्र है वो यद्यपि तीस साल के निकट है, लेकिन वह पाँच एक वर्ष बड़ी दिखाई देती है। पतले छरहरे शरीर की, दुबले नशों वाली युवती जो न केवल गृहस्थी की चक्की में जुटी हुई है बल्कि पूरी निष्ठा और गंभीरता से जुटी हुई है। सुंदर चेहरे पर अभी से हल्की सी लकीरें बन गई हैं और मुस्कान के बावजूद जो इस समय उसके होठों पर खेलने लगी है, उसका मस्तक मस्तिष्क की सदा तनी रहने वाली नसों का परिचय देता है। लेकिन इस सूक्ष्म सी मलिनता के अतिरिक्त क्या पहरावे की सुरुचि, स्वच्छता और निर्दोषता और क्या व्यक्तित्व की स्फूर्ति, सजगता और जागरूकता वह हर बात में अनिमा को मात देती है। अनिमा उस मुक्त मृगी सी लगती है जो जाल के बंधन से अनभिज्ञ है। उसके बनाव सिंगार और पहरावे से पूरी बेपरवाही टपकती है। उसके मुकाबले में अंजलि ऐसे लगती है जैसे कोई देवी हो जिसके माथे पर किसी आंतरिक विचार के कारण बल पड़ गए हों, अभी अभी सांचे में ढलकर आई है। ये अंजलि के बारे में बताया गया है, अंजो के बारे में। अब अनिमा को देखते हैं। अनिमा अपना निरंतर लेस बुनती रहती है। बुनते हुए कहती है, मैं तो हैरान रह गई अंजो दीदी, तुम्हारे यहाँ का सलीका और समय की पाबंदी देखकर। अब अंजलि प्रशंसा से फूले समा नहीं रही है एकदम ये। अब ये कह रही है, इस घर के कण कण को मैंने सलीका, समय की पाबंदी और सभ्य लोगों के रंग ढंग सिखाए हैं। कहीं तुम पहले आकर देखती, घर भूतों का डेरा बना हुआ था। इतना बड़ा मकान, यह भी तो पता न चलता था कि कौन सा कमरा खाने का है, कौन सा सोने का है, कौन उठने बैठने का है। सभी जगह चरपाइयाँ, कपड़े और बर्तन बिखरे रहते थे। अनिमा कहती है, लेकिन नौकर तो। अंजलि, नौकर तो थे, पर उन्हें बात करने का ढंग आता था न काम करने का। गंदे गंवार, चोर और बदतमीज। अनिमा कहती है, मैं तो हैरान रह गई मुन्नी को देखकर, नौकरानी लगती ही नहीं, मैं तो समझी कि जीजा जी की बहन है। अंजलि सहसा मुड़कर, हैं? अनिमा, इतनी साफ सुथरी, इतनी सुघड़, इतनी सभ्य, अब भला कौन उसे नौकरानी समझे। अब अंजलि प्रसन्न हो जाती है, कहती है, कितनी जान खपाई है उसके साथ, तुम कल्पना भी नहीं कर सकती हो अनिमा। और राधू? तो अनिमा कहती है, वह आया तो मैं समझी तुम्हारे ससुर, घबराकर रुक जाती है कि जीजा जी के पिता कि कि तुम्हारे कोई बुजुर्ग हैं। मैं उसके लिए आदर से कुर्सी छोड़कर खड़ी हो गई। अंजलि कहती है, बुजुर्ग? अनिमा अपनी बात को जारी रखते हुए कहती है, वह चौंका, पर जब तक वह कुर्सियां में झाड़ता रहा मुझे बैठने का साहस नहीं हुआ। हालांकि मैं अच्छी तरह जान गई हूँ कि वह नौकर है, पर जैसे विश्वास ही नहीं होता। तो अंजलि के जो घर के नौकर भी हैं वो इतने अच्छे ढंग से उनको रखी है कि विश्वास ही नहीं होता है कि ये नौकर हैं कि घर के सदस्य हैं। तो अनिमा वही बता रही है अंजलि से। अंजलि अब कहती है, अंजलि कहती है कि हमारे नाना जी कहा करते थे, नौकरों को सदा साफ सुथरा रखना चाहिए। जैसे घर के भाग्य का पता देहरी से चलता है, वैसे ही मालिकों के स्तर का पता नौकरों के पहरावे से लगता है। गंदे नौकरों से नाना जी को बड़ी चिढ़ थी। उनके साथ रहकर मैं भी वैसी ही हो गई। मैं तो चाहती हूँ कि नीरज भी सफाई पसंद, सभ्य और सलीके वाला बने। हाँ, तो ये जो अंजलि है वो बचपन से अपने नाना जी के साथ रहती थी, तो नाना जी जैसे अनुशासन वाले थे, जो उनको पसंद था, बिल्कुल ये भी वैसे ही बन गई। अब ये अपने बेटों को ऐसे बनाना चाहती है कि मैं चाहती हूँ कि मेरा बेटा नीरज है वो भी बहुत सफाई वाला सभ्य आदमी मेरी तरह बने। तो अनिमा कहती है, बड़ा प्यारा बच्चा है नीरज। इधर से गुजरा तो हाथ जोड़कर बोला, मौसी जी नमस्ते। अंजलि अब फूल जाती है गुस्सा, मतलब कि प्रसन्नता से फूल जाती है और कहती है कि सभ्यता और शिष्टाचार की कमी तुम उसमें ना पाओगी। फिर उठती है और अंदर के दरवाजे पे जाके आवाज़ देती है, हो गया तैयार नीरू बेटे? नीरज कहता है, जी मम्मी। आ, फिर पर्दे के पीछे दरवाजे पर जाकर नौकरानी को आवाज़ देती है अंजलि और कहती है, मुन्नी, नीरू बेटे को नाश्ता दे दो। मुन्नी कहती है, दे रही हूँ मेम साहब। अंजलि, वह हमेशा सुबह समय से उठता है, समय से अपने डैडी के साथ सैर को जाता है, समय से स्नान संध्या करता है और फिर कपड़े बदलकर ठीक वक्त पर नाश्ते के लिए तैयार हो जाता है। हमारे नाना जी कहा करते थे कि वक्त की पाबंदी सभ्यता की पहली निशानी है। ये कथन ध्यान देना है। अंजलि कह रही है कि हमारे नाना जी कहा करते थे कि वक्त की पाबंदी सभ्यता की पहली निशानी है और नीरू काम, आराम और खेल के समय का पूरा पूरा ध्यान रखता है।
समय पर पढ़ता है, समय पर आराम करता है और समय पर खेलता है। सोने की बेला खेलते या पढ़ते या पढ़ने की बेला खेलते या सोते तुम उसे कभी न पाओगी। फिर जाकर देखती है कि चिलमची आदि साफ है या नहीं। तो अपने बेटे के बारे में बताती है अनिमा से अंजलि कि मेरा बेटा बहुत समय से सब काम करता है, भाई वैसे उसको बनाई ही है, वो जो सिखाई है वो करता है। अनिमा कहती है, एक हमारे यहाँ के बच्चे हैं, आठ आठ बजे तक सोते रहते हैं, कान उमेट उमेट कर जगाना पड़ता है, महीनों स्नान नहीं करते और उदंड इतने होते हैं कि दूसरों का तो क्या माता पिता तक का आदर नहीं करते। अंजलि कहती है, नाना जी कहा करते थे बच्चों को शुरू से ही अच्छी आदतें डालनी चाहिए। इतना बड़ा हो गया है नीरज, कभी कान उमेटने या डांटने की नौबत नहीं आई। अनिमा कह रही है कि मैंने पूछा नीरज से कि नीरज बेटा नाश्ता तो तुम हमारे साथ ही करोगे ना, तो कहने लगा कि मैं अपनी ही मेज़ पर नाश्ता करता हूँ मौसी जी। अंजलि कहती है, हाँ, उसकी अलमारी, उसका मेज़, टॉयलेट का सामान, सोने का कमरा सब कुछ अलग है। वह सदा अपनी मेज़ पर नाश्ता करता है और अपनी अलमारी में कपड़े रखता है, अपने बिस्तर में सोता है और अपनी कंघी से बाल बनाता है, अपने सब काम आप करता है। नाना जी कहा करते थे कि बच्चों को अपनी मदद आप करने की आदत डालनी चाहिए। अनिमा कहती है, मैं तो भाई मान गई तुम्हें, मैं खुद सोच रही हूँ कुछ दिन तुम्हारे पास रहकर अपनी आदतें सुधारूं, समय पर उठूं, समय पर खाऊं, समय पर सोऊं, कहीं मुझे तुम्हारे ऐसा सलीका और सुघड़ापा आ जाए। तो अंजलि कहती है कि नाना जी कहा करते थे सुघड़ापा स्त्री का गहना है और सदाचार पुरुष का, और मैं चाहती हूँ नीरज सभ्य, शिष्ट और समयनिष्ठ बने। तो अनिमा कहती है कि और मैं कहती हूँ अंजो, तुम अपने उद्देश्य में पूरी तरह सफल हुई हो, अपने घर को तुमने घड़ी सा बना रखा है। तो ये भी कथन आपको ध्यान देना है कि कौन कहता है कि मैं कहती हूँ अंजो कि तुम अपने उद्देश्य में पूरी तरह सफल हुई हो, अपने घर को तुमने घड़ी सा बना रखा है, सब मानो उसके पुर्जे हैं। कौन कहता है? तो अनिमा कहती है।
तो अब अंजलि क्या कहती है? अंजलि कहती है कि जिंदगी स्वयं एक महान घड़ी है, प्रातः संध्या उसकी सुइयां हैं, नियमबद्ध एक दूसरे के पीछे घूमती रहती हैं। मैं चाहता हूँ, मैं चाहती हूँ कि मेरा घर भी घड़ी ही की तरह चले, हम सब उसके पुर्जे बन जाएं और नियम पूर्वक अपना अपना काम करते जाएं। तो अंजलि कहती है कि मैं चाहती हूँ कि मेरा जो घर है वो भी घड़ी की सुइयों की तरह बिल्कुल चलता रहे, नियम में हम लोग बंध जाए। ठीक, ये अंजलि के विचार हैं। तो अनिमा कहती है कि जीजा जी को तो बड़ा बुरा लगता होगा यो बंधना। तो अब अंजलि कहती है बुरा? कुर्सी पर बैठते हुए हंसती है, बड़े सिटपिटाए थे, पहले पहल पर मैं ले आई अपने ढब पर उनको। सच कहती हूँ, मुझे नीरज पर इतनी जान नहीं खपानी पड़ी जितनी तुम्हारे इन जीजा जी पर। कोई भी तो कल न थी सीधी, न सफाई का ख्याल न समय का। मुझे चीज़ों को अपनी जगह रखते देर लगती और इन्हें बिखेरते देर न लगती। नहाकर बाल बनाते हैं तो कंघी कहीं और रख देते थे, शीशा कहीं और रख देते थे, तौली कहीं और फेंक देते थे। कचहरी से जब आते थे तो कपड़े बदलते, कोट कहीं और फेंकते, पतलून कहीं और फेंक देते। सच कहती हूँ, कई हैट इनके टूट गए, आते ही कुर्सी पे पटक देते, फिर जब बेख्याली में बैठने लगते तो ठस ठस हो जाता, टूट जाता उनका हैट। फिर हंसने लगती है। अनिमा कहती है लेकिन जीजा जी तो, तो अंजलि मुंह बना के कहती है बड़े कलचट दिखाई देते हैं, कभी इधर की चीज़ उधर नहीं रखते। जी हाँ, जानती हो कितनी माथा पचीसी करनी पड़ी है इनके साथ, कितनी भूख हड़तालें की है मैंने, कितनी बार रूठ कर पीहर जा जाकर बैठी हूँ। मैं जब आई तो इनके लिहाफ पर गिलाफ तक न था, मैंने लिहाफ के नीचे चादर लगा दी, लेकिन जब भी लिहाफ ओढ़ते चादर एक ओर होती और लिहाफ दूसरी ओर। हार कर मैंने उसे लिहाफ के साथ ही सिल दिया। दूसरे दिन क्या देखती हूँ, चादर लिहाफ के ऊपर तैर रही है, लिहाफ ही जनाब ने उल्टा ओढ़ रखा था। और हंसने लगती है। फिर कहती है अंजलि, क्या कहूँ, पलंग पोश समेत बिस्तर में घुस जाया करते थे तुम्हारे जीजाजी।
फिर वकील साहब श्री इंद्र नारायण जो उनके पति हैं, हंसते हुए उनका प्रवेश होता है। अंजलि से केवल आठ दस वर्ष बड़े हैं, लेकिन शरीर उन्होंने अभी से छोड़ दिया है। यो अप टू डेट सूट पहने हैं, पतलून की क्रीज और कोट का कॉलर लगता है जैसे अभी प्रेस किए गए हैं। अंजलि के साथ बैठे तो बेमेल नहीं लगते। उनकी बेपरवाही को सूट पूरे तौर पे छिपाए हुए है, लेकिन जब भी हंसते हैं तो पता चल जाता है कि वास्तव में सूट ने उन्हें कैसे जकड़ रखा है। बात करते हैं तो प्रायः कंधे झटकाते हैं। पहले शायद व्यवस्थावश ऐसा करते होंगे, पर अब तो यही उनकी आदत बन गई है। तो इंद्र नारायण कहते हैं, जो उसके पति हैं वकील साहब, कहते हैं कि अरे भाई, दुनिया में दो तरह के लोग होते हैं। एक वो जो आप भी चलते हैं और दूसरों को भी चलाते हैं, इंजन की तरह, और अंजो उनमें से है जो आप भी चलती है और दूसरों को भी चलाती है। और दूसरे वो हैं जो आप नहीं चल पाते पर दूसरा कोई चलाए तो उसके पीछे पीछे आराम से चले जाते हैं और फिर हंसने लगते हैं, गाड़ी के डिब्बों की तरह। तो भाई हम तो इन दूसरी तरह के लोगों में से हैं। गाड़ी के डिब्बों की तरह बीवी चला रही है, हम पीछे पीछे चलते जा रहे हैं और कुर्सी खींचकर उसमें धंस जाते हैं। अनिमा कहती है गाड़ी के डिब्बे, और हंसती है, जीजा जी भी ना। इंद्र नारायण, और अंजो जैसे चलाती है चले जाते हैं। क्यों अंजो, दिया कभी शिकायत का मौका हमने तुम्हें? फिर हंसते हैं, कहते हैं कि दिन में तीन बार नहाते हैं, चार बार हाथ पाँव धोते हैं, कम से कम चार बार खाते हैं और पांच बार कह के चुप हो जाते हैं। अंजलि कहती है इस नाश्ते को आप खाना कहते हैं? तो इंद्र नारायण, तुम इसे नाश्ता कह लो, हम तो इसे खाना ही कहेंगे। और पांच बार कपड़े बदलते हैं। सफाई वक्त की पाबंदी, सभ्य समाज के तौर तरीके, सबका पूरा पूरा ख्याल रखते हैं। अंजो के साथ शादी करने के बाद लगता है जैसे हम तो अछूत थे, अंजो ने आके हमारा उद्धार किया। व्यंग बोलते हैं ये, और पूरे जोर से ठहाका मारते हैं। कहते हैं कि जिसमें अंजो की आप तो और अनिमा की जीजा जी भी गुम हो जाती है उनके ठहाके में।
अंजलि लज्जा को स्वर की तीव्रता में छिपाकर, अंजलि जो है वो थोड़ा शर्मा रही है, वो सोच रही है कि मेरी प्रशंसा कर रहे हैं मेरे पति, तो अब लजाने लगती है, लेकिन वो उसको छिपा लेती है और फिर कहती है मुन्नी से कि मुन्नी नाश्ता मेज पे रख दो। तो मुन्नी कहती है नाश्ते को ट्रे में लाते हुए कि लाई मेम साहब। इंद्र नारायण, और सच है, हमने अपने आप को सोलहों आने अंजो के अनुरूप बना लिया है। हमें खुद अब गंदे लोगों से सख्त नफरत होती है। ये फौजदारी के वकील आठों पहर अपराधियों के साथ रहने से खुद भी उन्हीं जैसे लगते हैं, वही आदतें, वही तौर तरीके। और भाई हम सच कहते हैं, कुछ की तो शकल भी वैसे ही लगने लगती है। अनिमा हंसने लगती है और कहती है, जीजा जी आपकी शकल तो अभी भगवान की कृपा से। इंद्र नारायण कहते हैं, भगवान की कृपा से नहीं, मुझे तो अंजो ने बचा लिया, नहीं उनके साथ रहकर तो मेरी भी सूरत वैसे ही हो गई होती। हंसने लगते हैं, फिर कहते हैं कि सभ्यता और सदाचार तो उन्हें छू भी नहीं गए। तो अंजलि कहती है, नाना जी कहा करते थे सदाचार पुरुष का भूषण है। तो इंद्र नारायण कहते हैं, पर भूषण अलंकार स्त्रियों की चीज समझकर वे इसे पास भी नहीं फटकने देते। सदा अश्लील बातें करने में उन्हें रस मिलता है और गंदे इतने होते हैं कि पास बैठना दूभर हो जाता है। जूतों समेत मेज पर पांव रखे बैठे डकारते रहते हैं, बदतमीज कहीं के। और पानी के बतासे दही बड़े और चाट खा खा कर खा खा कर। तो अंजलि कहती है, नाना जी कहा करते थे दही बड़े और चाट नहीं खाना चाहिए। इंद्र नारायण कहता है कि मैं तो नाना जी का दुआ दिया करता हूँ, जिन्होंने तुम्हारे द्वारा मुझे इस चटोरेपन से बचा लिया। कसम ले लो, जो पिछले छः बरस में चाट को मुंह भी लगाया हो, और तो और कभी नीरज ने भी नहीं लगाया। तो अंजलि कहती है, मुंह लगाने देती हूँ मैं नीरज को ऐसी गंदी चीज़ें, मैं कभी लगाने ही नहीं दूंगी चाट और छोला फुल्की जैसी गंदी चीज़ें मुंह में नीरज को। तो इंद्र नारायण कहता है, कि जब मैं देखता हूँ कि बड़े बड़े वकील, एडवोकेट दही बड़े और पानी के बतासे जैसी निकम्मी चीज़ें खाकर दोनों वहीं फर्श पर फेंक देते हैं, तो मैं नाना जी को दुआ देता हूँ जिनकी शिक्षा से अंजो के द्वारा मुझे इस बदतमीजी से बचाए हुए हैं। भगवान साक्षी है जो मैंने पिछले छः बरस से चाट को एक बार मुंह भी लगाया हो। तो अनिमा हंसती है और कहती है, केवल दोनों ही देखे हैं आपने। तो वकील साहब भी एक खोखला ठहाका लगाते हैं। अंजलि कहती है, अच्छा फिर हंसिएगा, बाद में हंसिएगा, पहले नाश्ता कर लीजिए। तो इंद्र नारायण कहते हैं, भाई मैं कहता था कुछ देर प्रतीक्षा कर लेते, वह श्रीपत का पत्र आया था कि आज सुबह की गाड़ी से वह आ रहा है। इंद्र नारायण कहते हैं, श्रीपत उनका साला है, अंजलि का भाई है। तो कहते हैं इंद्र नारायण कि उसका पत्र आया था, वो भी आने वाला है, तो उसकी प्रतीक्षा थोड़ी देर कर लेते हैं, फिर आएगा तो साथ ही में नाश्ता किया जाएगा। तो अंजलि व्यंग से कहती है, आ गया श्रीपत, इन छह बरसों में उसने कितने पत्र नहीं लिखे, कभी आया भी है? आप भी बस ना नाश्ता शुरू कीजिए। श्रीपत भाई की चिट्ठी आती तो मैं आंखें दरवाजे से लगाए बैठी रहती, पर श्रीपत का क्या भरोसा। नहीं, नृपत भाई, उसके दो भाई हैं, एक नृपत और एक श्रीपत। तो कह रही है कि नृपत भाई की जब चिट्ठी आती तो मैं आंखें दरवाजे से लगाई बैठी रहती कि वो आएंगे, पर श्रीपत का क्या भरोसा, वो कितनी बार चिट्ठी भेज के आता नहीं है। तब तक श्रीपत बैठक में प्रवेश करता है, पर अपना नाम सुनकर ठिठक जाता है। फिर धीरे धीरे खाने के कमरे के पर्दे की ओर बढ़ता है। तो इंद्र नारायण कहता है, भाई वह घुमक्कड़ आदमी है, सदा बाहर दौरों पर रहा है। तो अंजलि कहती है, जी दौरों पर रहा है, जब भी इधर से गुजरा बड़े तमतराक से लिख दिया, श्रीमान राय श्रीपत इस बार अवश्य अंजो दीदी के गरीब खाने पर पधारेंगे, लेकिन सदा गुजर गए और पता भी न दिया किस गाड़ी से गुजरे। नाना जी कहा करते थे कि श्रीपत। और श्रीपत पर्दे के पास से निकल कर आता है और कहता है कि श्रीमान राय श्रीपत राय पधारते हैं। सब चौंकते हैं और श्रीपत पर्दे के पास खड़ा है। कीमती सिल्क का कुर्ता और लट्ठे का पायजामा पहने हुए है, लेकिन कुर्ते के दो बटन खुले हैं और दोनों कपड़े तनिक मैले हो रहे हैं।
आयु में अंजो से दो अढ़ाई वर्ष कम है, लेकिन अंजो की तरह पतला दुबला और कमज़ोर व्यक्ति नहीं है। खाने पीने और मौज मनाने वाला आदमी है। लंबा तगड़ा और मोटा, कलाई में कीमती घड़ी और मुंह में स्टेट एक्सप्रेस का सिगरेट है। तो श्रीपत को देख के उसके जीजा जी इंद्र नारायण उल्लास से बोलते हैं, श्रीपत। श्रीपत सिगरेट वहीं फेंक कर उसे पैर से मसलते हुए आगे बढ़कर वकील साहब को आलिंगन करते हुए कहता है, जीजा जी। इंद्र नारायण उसे अपने आलिंगन में भींच कर कहते हैं, भाई बड़ी उम्र है तुम्हारी, अभी अंजो कह रही थी कि श्रीपत। तो अंजलि कहती है, श्रीपत क्या कर रहे हो? धूल और पसीने से तुम्हारे कपड़े गच हो रहे हैं और तुमने लिपटे जा रहे हो इनसे। चलो नहाओ पहले, कपड़े बदलो, सामान कहाँ है तुम्हारा? श्रीपत कहता है, अरे दीदी इतने बरस बाद मिले हैं जीजा जी से, तो क्या अच्छी तरह से गले भी न मिलने दोगी? फिर लिपट जाता है और कहता है, कहिए जीजा जी कैसे मिजाज हैं हुजूर के, कैसे मिजाज हैं हुजूर के, कसम आपकी युग बीत गए आपको देखे, कहिए वकालत का क्या हाल है? सूरत से तो कसम आपकी आप जज दिखाई देते हैं और फौजदारी के वकील हैं। फिर जीजा जी से अलग होकर एक दृष्टि वकील साहब पर नख से सिख तक डालकर सर हिलाते हुए कहता है, रत्ती भर नहीं, अंजो दीदी ने शायद। फिर अंजलि कहती है, चाय ठंडी हुई जा रही है, चलो नहा लो फिर बातें करना, सामान कहाँ है तुम्हारा? श्रीपत कहता है, सामान ही कौन सा है, बिस्तर पड़ा है बाहर बरामदे में। अंजलि कहती है, सामान नहीं है लेकिन। तो श्रीपत कहती है, कहता है, अरे आजकल सामान साथ लेकर चलने के दिन हैं। तो अंजलि कहती है, पर कपड़े? तो श्रीपत कहता है, एक अचकन कुर्ता और पैजामा होगा सो बिस्तर में बंद है। तो अंजलि नौकर को आवाज़ देती है, राधू राधू। राधू आता है बाहर से, कहता है, जी मेम साहब। फिर अंदर आके कहता है, जी जी बोलिए। अंजलि कहती है, बाहर बरामदे में इनका बिस्तर पड़ा है, उठा लाओ। बाथरूम में नया तौलिया और साबुन रख दो और अलमारी से साबुन की नई टिकिया ले लो, ये नहाएंगे।
तो श्रीपद कहता है, तुम भी बस दीदी, अभी चला आ रहा हूँ, पसीना तक नहीं सूखा और तुमने नहाने का नादिर शाही हुक्म जारी कर दिया। कुर्ता उतार कर साथ की कुर्सी पे फेंक देता है। और जरा पंखा तेज कर दो दीदी, इंजन के धुएं ने धूल और पसीने से मिलकर। अंजलि कहती है, अरे अरे अरे, क्या कर रहे हो श्रीपत, तुम्हें शर्म नहीं आती? देखो यहाँ अन्नो बैठी है और तुमने कुर्ता उतार कर फेंक दिया, नंगे बदन तुमने यहाँ बैठना है। तो श्रीपत कहता है, अरे दीदी, तुम तो फिजूल ही गृहस्थी की चक्की से अपना माथा फोड़ रही हो, तुम्हें तो सेना में कैप्टन या छोटी मोटी लेफ्टिनेंट हो जाना चाहिए। इंद्र नारायण कहते हैं, हिंदुस्तानी सेना में अभी औरतों को लेते नहीं, वरना। अंजलि अपने पति पर एक आग्नेय दृष्टि डालकर श्रीपत से कहती है, शिष्टता तो तुम्हें भी छुई नहीं है, अन्नो बैठी है और तुम। श्रीपत कुर्सी घसीटते हुए कहता है, इस समय तो मैं कुर्सी पर बैठ रहा हूँ, तुम पंखा जरा तेज कर दो दीदी, यह पसीना ना सूखेगा तो मैं न नहा सकूँगा। और हंसकर अनिमा की ओर देखते हुए कहा, अन्नो, तुम्हें तो जैसे युगों के बाद देखा है, मैं तो कसम तुम्हारी पहचान भी न सका तुम्हें। सच कहना, क्या चंद मिनट इस पंखे के नीचे मेरे बैठने पर तुम्हें कोई आपत्ति है? अंजलि की आग्नेय दृष्टि को लक्ष्य करके कहता है श्रीपत, अरे दीदी, ऐसे देख रही है मानो मैं कोई भारी अपराध कर रहा हूँ। अभी कहेगी कि अभी कहेगी कि हमारे नाना जी कहा करते थे। तुम्हें अपने नाना जी की कसम दीदी, क्षण भर को बिल्कुल उनका ध्यान छोड़ दो और पंखे की हवा तेज कर दो। मेज पर पांव टिकाकर आराम से कुर्सी पे बैठ जाता है। अंजलि कहती है, मैं कहती हूँ तुम कितने गंवार हो, यह खाने की मेज है और तुम यहाँ कपड़े उतार कर पसीने सुखाने बैठ गए हो। कोई हद भी है बदतमीजी की? नाना जी कहा करते थे। तो श्रीपत कहता है, हाँ यही कहा करते थे कि श्रीपत बेहद गंवार आदमी है, खाने की मेज पर बैठ के पसीना सुखाता है। मैं कहता हूँ दीदी, मैं इतनी मुद्दत के बाद यहाँ आया हूँ, तुम्हारा छोटा भाई हूँ, तुम लोगों से मिलने की हसरत दिल में लिए हुए न जाने कब से इस महान भारत के नगर नगर भटक रहा हूँ और तुम्हें मेरा पल भर को भी यहाँ बैठना नहीं सुहाता। तुम्हारी कसम, मैं जितनी देर यहाँ रहूँगा एक मिनट के लिए भी आप लोगों को अपनी नज़र से ओझल न होने दूँगा।
तो अंजलि कहती है, यही तो मैं कहती हूँ, तुम उठो, नहाओ, फिर बैठकर बातें करते हैं। श्रीपत कहता है, मैं कहता हूँ ब्रह्मा का वाक्य और मेरा वाक्य एक बराबर है। मैंने कहा ना कि मिनट भर के लिए भी आप लोगों को अपनी नज़र से ओझल ना होने दूंगा, तो बाथरूम में जाने की बात तो दूर की है। थोड़ा मजाकिया टाइप का है ये। तो अंजलि हताश भाव से कहती है, ठंडी हो गई है चाय तुम्हारी बातों में। श्रीपत कहता है, फिर गर्म हो जाएगी। और नौकर को आवाज़ देता है, कहता है, राधू, ओ राधू। राधू आता है, कहता है, जी मेम साहब। श्रीपत हंसते हुए कहता है कि कुछ ही मिनट हुए मुझे यहाँ आए हुए और कितनी जल्दी मैंने तुम्हारे नौकर का नाम याद कर लिया। तो अंजलि कहती है, क्या करेगा नौकर चाय का पानी गर्म करके, फिर ठंडा हो जाएगा, तुम नहा तो लो। तो श्रीपत कहता है, मैं कहता हूँ दीदी, चाय पीना भी कोई संध्या बंदन करना है कि स्नान आदि की ज़रूरत हो? जरा गरम गरम चाय का एक कप पिलाओ, जान में जान आए, नहाने की भी देखी जाएगी। मतलब उसकी बहन उसे नहलाने पे लगी है कि सफ़र से आए हो, नहा लो, गंदे बैठा है, उसको चिढ़ हो रहा है अंजलि को, और जितना चिढ़ती है उतना ही चिढ़ाता है उसे। तो उसका भाई है उसे चिढ़ा रहा है, वो नहाने को कर रही है, नहा नहीं रहा है, ठीक। तो अंजलि कहती है घड़ी की ओर देखते हुए खींच कर, मैं कहती हूँ नाश्ते का समय कब का हो गया और तुम हो कि। श्रीपत कहता है, यही तो कहता हूँ, बस झटपट नाश्ता कर लिया जाए। ट्रे को अपनी ओर खींचता है और कहता है कि सब लोग मेरे लिए क्यों बैठे रहें भाई, आप सब तो नहा कर बैठे हैं, मैं बिना नहाए बैठा सही। क्यों जीजा जी, आपको कोई आपत्ति है? जीजा जी इंद्र नारायण अंजलि की ओर देखकर खखारते हैं, कहते हैं मुझे ए ए कह के चुप हो जाते हैं। श्रीपद कहता है, और अन्नो तुम्हें? तो अनिमा भी अंजलि की ओर देख के झिझकते हुए कहती है, मैं। श्रीपद कहता है, तो लाइए चाय पी जाए, मुझे आप सबकी कसम सचमुच बड़े जोरों की भूख लगी है। प्लेट से टोस्ट उठाकर उस पर छुरी से मक्खन लगाते और खाते हुए कहता है, और नहाने में कम से कम मुझे एक घंटा लग जाएगा। मेरी आदत है कि या तो मैं नहाता ही नहीं और नहाता हूँ तो महीनों की कसर एक ही दिन में निकाल देता हूँ। आप सब लोग बैठे रहेंगे मेरे लिए इतना देर तक?
इंद्र नारायण राधु से कहता है, जो इस संभाषण में चुपके से आकर हाथ बांधे आदेश की प्रतीक्षा में खड़ा है। तो इंद्र नारायण कहता है कि राधु, जरा चाय का पानी और लाओ, गरम गरम, यह तो ठंडा हो गया है। श्रीपत कहता है, और फिर मैं सोचता हूँ गरम चाय पीने से जितना पसीना निकलना है निकल जाए, इसके बाद नहाऊं, इसलिए मैं सदा नहाने से पहले नाश्ता किया करता हूँ। चाय तो खूब गरम है जीजा जी। राधु, और पानी अलग टी पॉट में लाओ, तब तक एक एक प्याला इसी में से हो जाए। राधु जाता है, वकील साहब के प्याले में चाय ढालता है और कहता है कि आप दूध तो ज़्यादा नहीं लेते। दूध डालता है और कहता है चीनी कितना डालें? अंजलि आगे बढ़कर क्रोध से कहती है, श्रीपत, तुम्हें टेबल मैनर्स का भी ज्ञान नहीं, हटो मैं बनाती हूँ चाय। श्रीपत कहता है, ना दीदी, चाय तो मैं अपनी सदा आप बनाता हूँ, तुम्हारी कसम दूसरा कोई काम खुद नहीं करता, पर चाय मैंने फैसला कर रखा है कि या मेरी पत्नी आकर बनाएगी या फिर मैं ही बनाऊंगा। अंजलि अंजलि भाभी के आने की संभावना से ही प्रसन्न हो जाती है और कहती है कि तुम करो भी शादियाँ, लड़कियाँ तो हजारों मिलेंगी। तो श्रीपत कहता है चाय की चुस्की लेके, अरे दीदी, शादी की कल्पना में जो आनंद है वह शादी में कहाँ। और सहसा वकील साहब की ओर मुड़ जाता है और कहता है, जीजा जी से पूछ लो कि जो शादी की कल्पना में आनंद है वो शादी में नहीं है। तो अंजलि कहती है, क्यों, इन्हें क्या? इंद्रनारायण कहता है, नहीं भाई मैं तो। तो श्रीपत कहता है, वाह जीजा जी वाह, आपको अपनी कसम, भगवान को साक्षी देकर जरा कहिए कि शादी की कल्पना में ज़्यादा मज़ा है या शादी में। याद है ना, मैं अंजो दीदी की सगाई के सिलसिले में आपसे मिलने आया था। कितना हंसते थे आप उन दिनों, कितने ठहाके लगाते थे, कितनी बेपरवाही थी आपके स्वभाव में। जो जी चाहे खाते थे, जो जी चाहे करते थे, जहाँ चाहे रहते थे, जाते थे। और अब इतनी देर से बैठे हैं, एक ठहाका भी तो आपने नहीं लगाया। आपकी कसम, आप तो हाई कोर्ट के जज दिखाई देते हैं। और हंसने लगता है, फिर चाय की चुस्की लेता है और कहता है कि जबकि अभी आप एडवोकेट भी नहीं बने।
जब एक वकील जज नजर आने लगे तो समझिए कि वह बुढ़ा हो गया है। वकील तो जवानी का प्रतीक है और जज बुढ़ापे का। कसम आपकी जीजा जी, शादी ने आपको बुढ़ा बना दिया है। और स्वयं जोर से ठहाका लगाता है और चाय पीता है और कहता है कि और क्यों जीजा जी, अपना वचन तो आप नहीं भूले ना। पिछली बार जब हम मिले थे तो आपने कहा था कि एक बार फिर दिलकुशा होटल में। इंद्र नारायण इस बात से घबराकर श्रीपत अपनी झोंक में कुछ और न कह दे, प्याला हाथी में लिए उठ खड़े होते हैं और कहते हैं कि लो भाई, मुझे तो देर हो रही है, एक मामला है ज़रूरी, मैं लंच पर आने की कोशिश करूंगा, उसे निपटा कर, मेरी प्रतीक्षा न करना। हाथ के प्याले को एक ही घूंट में समाप्त करके मेज पर रखते हुए चले जाते हैं। अंजलि कहती है कि हैट तो अपना लेते जाइए। उनके पीछे पीछे जाती है। श्रीपत चाय का दूसरा प्याला बनाता हुआ गुनगुनाना आरंभ कर देता है। श्रीपत गाता है, भरी बज़्म ये राज की बात कह दी, बड़ा बेअदब हूँ, सजा चाहता हूँ। श्रीपत गुनगुना रहा है जब राधु दूसरा टी पाट लाता है और उसे मेज पर रखकर चला जाता है। अनिमा उसमें से अपना प्याला बनाती है। अनिमा अपने प्याले में चाय ढालते हुए कहती है, मैं पूछती हूँ, क्या आप किसी तरह के शिष्टाचार में विश्वास नहीं रखते? तो श्रीपत हंस के कहता है, किसी तरह के भी नहीं। शिष्टाचार शादी का, यूँ कह लो कि बंधन का प्रतीक है। उधर आपकी शादी हुई, इधर आपके गले में शिष्टाचार का जुआ पड़ा। ये आपकी सास है, इनके सामने सिर नीचा किए शिष्टता से यूँ मुस्कुराओ मानो आपके सारे दांत झड़ गए हैं। ये आपकी सरहज है, इनके सामने विनम्रता से ऐसे हंसो मानो आपकी बत्तीसियाँ मोतियों की हैं। ये आपकी पत्नी है, आचार व्यवहार सदाचार और शिष्टता की मौसी। खूब जोर से ठहाका मारता है और कहता है कि मेरे ख्याल में आचार व्यवहार के सभी कानून कायदे शादीशुदा लोगों के अधेड़ दिमागों की उपज हैं, इसीलिए मैं ब्याह की कल्पना ही करता हूँ, उसके बंधन में नहीं फंसता। और फिर सहसा अनिमा की ओर मुड़ के देखता है और कहता है, क्यों अन्नो, क्या तुम भी शादी वादी करना चाहती हो या तुम्हें मेरी तरह ब्याह के सपने देखना ही पसंद है?
अंजलि वापस आते हुए तनिक क्रोध से कहती है, चलो अनिमा, चल कर बैठक में बैठे, चाय पी ली न तुमने? अनिमा प्याले को एक ही घूंट में समाप्त कर देती है। अंजलि नौकर को आवाज़ देती है, राधू राधू। राधू आंगन से कहता है, जी आया। अंजलि कहती है, राधू यह सब उठाकर ले जा और मैं कहती हूँ मेज को अच्छी तरह साफ कर दे। नीचे के संवाद में राधू चुपचाप मालकिन के आदेश का पालन करता है। अंजलि कहती है, सारी चादर खराब कर दी तुमने श्रीपत, तुम तो बच्चों से भी गए गुजरे हो। नीरज अपनी मेज पर खाना खाता है, लेकिन मजाल है कि कभी मेज पोश खराब हुआ हो, और तुम ऐसे हो कि। श्रीपत कहता है, अपना प्याला लिए हुए कुर्सी सरका लेता है कि राधू को काम करने में सुविधा हो, और कहता है कि मैं कहता हूँ दीदी, तुम जरूर सेना में भर्ती हो जाओ, गृहस्थी ने तुम्हारे सारे गुणों को मटिया मेट कर दिया है। अंजलि कहती है, हटो और यह प्याला आप ख़त्म करो, इस गरीब को दूसरे भी काम देखने हैं। देखो घड़ी में क्या वक्त होने को आया है, चलो आओ उधर बैठक में चलकर बैठे, यहाँ राधू सफाई करेगा। अनिमा उठती है। श्रीपत कहता है, तुम चलो, मैं जरा यहीं आराम करूँगा। गरम गरम चाय पीने से पसीना आ रहा है और पंखे की हवा बदन में ठंडी ठंडी सरसराहट पैदा कर रही है। तुम्हारी कसम, मैं यहाँ से उठकर स्वर्ग में भी न जाऊँ। तो अंजलि कहती है, पंखा तो उधर भी है भाई। श्रीपत कहता है, पर मुझ में उठने की ताकत नहीं है। अंजलि कहती है, हम तो जाते हैं, तुम बैठो यहाँ जितनी देर तुम्हारी इच्छा। राधू सामान उठाकर चला जाता है। श्रीपत कुर्ते की जेब से सिगरेट निकालकर मुंह में रखता है, लेकिन दिया सलाई शायद उसके पास नहीं है। पुनः जेबें टटोलता है, फिर राधू को आवाज़ देने वाला होता है कि नीरज कमरे के दरवाजों से प्रवेश करता है। नीरज दस से ग्यारह वर्ष का बच्चा है, नीली बुशर्ट और सफ़ेद निकर पहने, सुंदर सुकुमार और सुसंस्कृत, लेकिन चेहरा उसका गंभीर है। बाल सुलभ चंचलता का वहाँ सर्वथा अभाव है। उसकी चाल उस बछड़े की सी है जिसके गले में बंधो रस्सी के साथ समझौता कर लिया हो। नीरज आता है, कहता है, मामा जी नमस्ते।
श्रीपत कहता, भाजे साहब हैं, नमस्ते नमस्ते। कहो नीरू बेटे, नीरज ही हो ना तुम? नीरज कहता है, जी मामा जी। श्रीपत उसे बाहों में उठाकर कहता है, अपने मामा जी के लिए दिया सलाई की डिबिया तो ले आओ बेटा। नीरज कहता है, अभी लाया मामा जी। श्रीपत उसे उतार देता है। वह दिया सलाई की डिबिया लेने पर्दे के पीछे रसोई घर की ओर भाग जाता है। श्रीपत फिर कुर्सी पर बैठकर टांगे मेज पर रख लेता है, जिसे अभी राधू साफ करके गया है, और कुर्सी पर झूलता हुआ गुनगुनाता है। श्रीपत गुनगुनाता है, उधो अखिया अति अनुरागी, इकटग मग जोवति अरु रोवती, भले हूँ पलक न लागी। उधो अखिया अति अनुरागी। नीरज दिया सलाई की डिबिया लेकर आता है। कुछ क्षण खड़ा गाना सुनता है, फिर आगे बढ़ता है। नीरज कहता है, लीजिए मामा जी। श्रीपत कहता है, लाओ बेटे। नीरज दिया सलाई देकर आदर से एक ओर खड़ा हो जाता है। श्रीपत वैसे ही टांगे मेज पर रखे दिया सलाई जलाकर सिगरेट सुलगाता है और बड़े आराम से कस खींचता है। नीरज पूर्ववत आदर से कहता है, मामा जी मेज पर टांगे नहीं रखा करते। सहसा श्रीपत की टांगे नीचे आ जाती हैं। फिर वह तनिक चौंक कर नीरज की ओर देखता है और अनायास ठहाका मारता है। श्रीपत फिर टाके उसी प्रकार मेज पर रखते हुए कहता है कि किसने कहा तुमसे नीरज बेटा? तो नीरज कहता है, मम्मी कहा करती है मामा जी। श्रीपत, वे तुम्हारे लिए कहती होंगी, तुम अभी बच्चे हो ना, जब तुम बड़े होकर किसी के मामा बनोगे तो तुम्हें भी मेज पर टांगे रखकर बैठने की इजाज़त मिल जाएगी। फिर हंसता है और कहता है, कहो किस क्लास में पढ़ते हो? तो नीरज कहता है, पाँचवीं में मामा जी। श्रीपत, पढ़ लिख कर क्या बनना चाहते हो? तो नीरज कहता है, डिप्टी कमिश्नर मामा जी। श्रीपत, डिप्टी कमिश्नर बनने की बात तुम्हें किसने सुझाई? तो नीरज कहता है, मम्मी ने सुझाई मामा जी। श्रीपत, तुम स्वयं क्या बनना चाहते हो? तो नीरज कहता है, मैं मैं तो मामा जी। श्रीपत, यह तुम्हें हर बात के साथ मामा जी मामा जी कहना किसने सिखाया? तो नीरज कहता है, मम्मी ने कहा है कि बड़ों से बात करते समय आदर से करोगे तो श्रीपत कहता है, तो हो चुके तुम डिप्टी कमिश्नर, इतने आदर से बात करोगे तो सरकार तुम्हें पटवारी बना देगी। अकड़ कर चला करो, रौब से बात किया करो। तो नीरज कहता है, मैं तो कप्तान बनना चाहता हूँ मामा जी, पर मम्मी ना। श्रीपत कहता है, कप्तान? तो नीरज कहता है, जी मामा जी, क्रिकेट का कप्तान। तो श्रीपत कहता है, क्रिकेट खेलते हो? तो नीरज कहता है कि जी, मम्मी कहती हैं बड़ा निकम्मा खेल है, चोट लग जाती है इसमें। तो श्रीपत कहता है, तब तो तुम बन चुके क्रिकेट के कप्तान, कितने घंटे खेलते हो? तो कहता है दो घंटे। फिर पूछता है कितने घंटे पढ़ते हो? तो कहता है छः घंटे। तो श्रीपत कहता है कि छः घंटे खेला करो और दो घंटे पढ़ा करो। तो नीरज कहता है कि जी मैं पास कैसे होऊंगा फिर? तो श्रीपत कहता है कि पास होने के लिए रोज़ बाकायदा दो घंटे पढ़ लेना ही काफ़ी है, और फिर तुम पास होते रहना चाहते हो या क्रिकेट के कप्तान बनना? तो नीरज कहता है कि मैं तो कप्तान बनना चाहता हूँ। तो श्रीपत कहता है, तो जाओ रोज़ दो घंटे जमकर पढ़ा करो और छः घंटे डटकर खेला करो। तुम्हारे मामा जी दुआ करते हैं कि भगवान ने चाहा तो बड़े होकर तुम अवश्य क्रिकेट के कप्तान बनोगे और भारत तो क्या संसार भर में नाम पाओगे। नीरज गदगद होकर मामा जी मामा जी कर कर श्रीपत से लिपट जाता है। अंजलि दूसरे कमरे से आवाज़ देती है, नीरज। तो नीरज कहता है, जी मम्मी। अंजलि कमरे में प्रवेश करते हुए कहती है, यहाँ क्या कर रहे हो? उधर चलो अपने कमरे में, पढ़ने का समय हो गया है, अभी तुम्हारे मास्टर साहब आते होंगे, काम कर लिया करो। काम कर लिया तुमने कल का? तो नीरज कहता है, मम्मी मैं तो खेलूंगा। अंजलि क्रोध से, क्या? उसके कंधे को थपथपाते हुए नरमी से कहती है, चलो नीरू बेटे यहाँ से। तो नीरज कहता है कि छः घंटे खेलूंगा और दो घंटे पढ़ूंगा मम्मी। तो अंजलि क्रोध से कहती है, क्या कहते हो? चलो बेटा तुम्हारे मास्टर साहब आने वाले हैं, चलो पहले। तो नीरज कहता है, मम्मी मैं क्रिकेट का कप्तान बनना चाहता हूँ। तो अंजलि क्रोध को रोके हुए नरमी के साथ कहती है, पागल, सिर पैर तुड़वाएगा क्रिकेट का कप्तान बनकर, तुझे तो डिप्टी कमिश्नर बनना है। तो नीरज कहता है, मम्मी मुझे डिप्टी कमिश्नर नहीं बनना है, मैं तो क्रिकेट का कप्तान बनूंगा। अंजलि क्रोध को रोक सकने में असफल होकर कहती है, चल चल, बन लिया क्रिकेट का कप्तान, अब चल कर पढ़ाई कर, मास्टर साहब के आने का समय हो गया है। और उसे कान से खींचते हुए ले जाती है।
श्रीपत कहता है, अरे दीदी, तुम तो नीरू बेटे के कान उखेड़ दोगी। अंजलि जाते जाते मुड़कर क्रोध से, चुप रहो श्रीपत, तुम चाहते हो मेरा बेटा भी तुम्हारी तरह आवारा हो जाए? काम के ना काज के, अढ़ाई सेर अनाज के। बिफरी हुई चली जाती है और जाते जाते मेज पर से दिया सलाई की डिबिया उठा ले जाती है। श्रीपत कहता है, अरे दीदी, तुम तो व्यर्थ ही गृहस्थी की चक्की में अपनी जान खपा रही हो। तुम तो कहीं सेना में कैप्टन या छोटी मोटी लेफ्टिनेंट हो जाना चाहिए। हंसता हुआ कुर्सी पे बैठता है और सिगरेट उठाता है, लेकिन वह बुझ गई है और डिबिया अंजलि जाते जाते साथ ले गई है, इसलिए वो जब जेब टटोल कर रह जाता है। श्रीपत अपने आप कहता है कि भगवान ही बचाए दीदी से। दिया सलाई की डिबिया भी जाते जाते उठाकर ले गई। टांगे मेज पर रख लेता है और नौकर को आवाज़ देता है, राधू। राधू कहता है, जी आया। जी साहब बोलिए। श्रीपत कहता है, दिया साहब, दिया सलाई की डिबिया लाओ। राधू कहता है, बहुत अच्छा साहब। चला जाता है और श्रीपत गुनगुनाता है, यह दस्तूरे जुबा बंदी है कैसी तेरी महफिल में, यह तो बात करने को तरसाती है जुबा मेरी। श्रीपत के गाने के मध्य पर्दा गिर जाता है। क्षण भर तक गाने की ध्वनि आती रहती है। इसके बाद निस्तब्धता छा जाती है। तो यहाँ पे हमारा पहला अंक का पहला दृश्य समाप्त हुआ। अब इसके बाद हम देखेंगे दूसरा दृश्य। कौन सा दृश्य देखेंगे? इस नाटक का दूसरा दृश्य देखेंगे। पहला दृश्य हमने समाप्त कर लिया, तो दूसरा दृश्य दूसरा दृश्य हम लोग देखेंगे अगले पार्ट में, अगले वीडियो में। इस क्लास में इतना ही। उम्मीद करते हो कि ये नाटक आप लोगों को समझ में आया होगा, आ, कोई समस्या नहीं हुई होगी। ना समझ में आए तो बताइएगा। हालांकि बहुत अच्छा नाटक है, आसान है, आ, आसानी से आप लोगों को समझ में आ जाएगा। तो क्लास कैसी लगी कमेंट में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा और फिर मिलेंगे हम आपसे अगले भाग में। जो नए हों चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने मित्रों के यहाँ इस क्लास को शेयर भी करें। आप सभी को क्लास देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।